नमस्कार, मैं ऋचा भाटी आप सभी का स्वागत करती हूँ आरोग्य में। दोस्तों, मौजूदा समय तेजी का है, लोगों को उपचार में भी आजकल तत्काल आराम चाहिए, तभी तो बीमार पड़ते ही लोग एकदम आधुनिक औषधि विज्ञान यानी कि एलोपैथी की तरफ भागते हैं और इसी कारण से दूसरी वैकल्पिक चिकित्सा के लिए उनके मन में विचार तक नहीं आते हैं। जबकि Ayurveda वो चिकित्सा पद्धति है जो भारत में बरसों से रोगियों को सिर्फ आराम नहीं बल्कि संपूर्ण उपचार देती आई है और आज भी इसके चमत्कार देखने को मिल जाते हैं। जहां दूसरी चिकित्सा पद्धतियां फेल हो जाती हैं, वहीं Ayurveda अपना चमत्कार दिखाती है। तो आइए प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं और स्वागत करते हैं Haridwar कनखल के जाने माने Vaid Deepak Kumar जी का। वैद्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आरोग्य में।
नमस्कार।
और आइए प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं आपके ही एक पेशेंट के साथ जो आपके पास आए और आज मुस्कुरा के हमें बता रहे हैं कि किस तरह से वो आज बिल्कुल हेल्दी हैं।
जी।
मेरा नाम भूदेव सिंह है। मैं चांदपुर के रहने वाले हैं। मेरे पिताजी का नाम श्री हरि सिंह जी है। उनको हिचकी की प्रॉब्लम थी लगभग पंद्रह साल के आसपास से। काफ़ी दिक्कत रहती थी, उनको डकार आती थी, हिचकी आती थी। तो कई जगह से इलाज कराया लेकिन उनको आराम नहीं मिला। फिर मुझे टीवी में देखने के बाद वैद्य जी का पता चला तो मैं फिर ये यहाँ Haridwar में इनके एड्रेस पे आया और उनके लिए दवाई ली। दवाई खाई, लगभग पंद्रह बीस दिन खाई, फिर उनको धीरे धीरे थोड़ा आराम मिलना चालू हो गया। फिर मैं दोबारा दवाई लेके गया, फिर उनको काफ़ी आराम मिला और अभी एक डेढ़ महीने से इलाज चल रहा है तो उनको अभी काफ़ी आराम है। उनको लगभग एट्टी परसेंट उनको समस्या का समाधान हो गया है, है ना। अभी भी इलाज चल रहा है, मैं दवाई लेने के लिए आया हुआ था और इसी मैं डॉक्टर साहब का बहुत बहुत धन्यवाद चा, करना चाहता हूँ क्योंकि इतनी पुरानी समस्या का इन्होंने दूर कर दिया।
चांदपुर से भूदेव सिंह जी और इनके पिताजी को हिचकी की बहुत ज़्यादा दिक्कत थी। तो ये दिक्कत क्यों आती है? हिचकी की जो दिक्कत होती है ये ज़्यादा इतनी परेशानी क्यों बन जाती है किसी के लिए कि उन्हें आ, कहीं ना कहीं दवाइयों के लिए रुख करना पड़ता है? और क्या आपने इनको दवाइयाँ दी?
ऋचा जी, जब हमारा खाना पीना बहुत गड़बड़ हो जाए या पाक स्थली में गर्मी हो जाए, कभी-कभी हम लाल मिर्च, बैंगन, गुड़, खटाई, तले पदार्थ बहुत ज़्यादा मात्रा में ले लें या हमको पेशाब में या लैट्रिन में खेच हो जाए या हम ना कर पा रहे हों, बहुत ज़्यादा बासी खाना, बहुत ज़्यादा भारी खाना या बहुत ठंडा पानी पीना, बर्फ़ का पानी पीना या बर्फ़ का पिघला हुआ पानी पीना, तब हमको यह दिक्कत आ जाती है। और हिचकी एक ऐसी छोटी सी बीमारी है जो आदमी को बुरी तरह तोड़ देती है। और आदमी इतना परेशान हो जाता है कि ना वो उठने का, बैठने का, सोने का, खाने का, हर तरह से लाचार हो जाता है। और उसकी पेट की मसल्स तक खींचने लगती है और पेट में दर्द तक होने लगता है। और इसमें आदमी कितना परेशान हो सकता है ये तो वही जानता है जो इससे पीड़ित हो। इसके लिए इतना ही कहूंगा, शमल मूत्र छींक रोध हो, मर्म स्थल आघात। मर्म स्थल उसको कहते हैं जहां चोट लगने से मृत्यु तक होने के चांस रहते हैं। शमल मूत्र छींक रोध हो, मर्म स्थल आघात, दूषित प्राण उदान से सिरा स्रोत रुक जात, शीतल गरिष्ठ बासी विषम, बासी यानी कि ताजा ना हो, सुबह का एक दिन पुराना हो, रुक्ष असन पहचान, बर्फ व हिम जल पान से कर हिक्कोद्भव ज्ञान। इन चीजों के कारण हमको हिचकी यानी कि हिक्का लग जाती है। और इसमें यदि हम कुछ चीजें हैं जो इसका सेवन करें, ठंडा दूध, ठंडा दूध सेवन करें तो बहुत लाभ मिलता है। या मुंह में मिश्री डाल के चूसते रहें या चीनी डाल के चूसते रहें तब भी लाभ मिलता है। और एक मोर पंखी की भस्म इसमें अचूक कार्य करती है। मोर पंखी का नीले वाला हिस्सा लें और उसको जला लें और उसको शहद के साथ चाट लें तो एकदम से हिचकी में लाभ मिलता है। लेकिन अब मोरपंख बहुत कम हो गए, प्रचुर मात्रा में नहीं मिलते। एक दो लोगों के लिए अगर सेवन करना करवाना हो तो ठीक है, लेकिन यदि पेशेंट ज़्यादा हो तो इतना हम तो बोल देते हैं कि आप इसको देख लो। और इसकी जगह यदि नारियल जटा की भस्म का भी हम सेवन करें तो बहुत लाभ मिलता है। नारियल पानी इसमें हम सेवन करें तो एकदम से शांति मिलती है। Ayurveda का एक बहुत अच्छा चूर्ण है अविपत्तिकर चूर्ण। यदि हम इसकी आधी आधी चम्मच दिन में दो तीन बार पानी से सेवन करें तब भी हमको बहुत लाभ मिलता है। लेकिन जब यह छोटे छोटे प्रयोग काम ना करें तब हमको स्वर्ण योग का प्रयोग करना पड़ता है। एक Ayurveda का बहुत प्रसिद्ध रस रसायन है सूत शेखर रस। सूत शेखर दो हैं, एक लघु और एक स्वर्ण वाला वृहत। सूत शेखर स्वर्ण युक्त पुष्पासव संप्राप्त, पुष्पासव यानी कि शहद, नारिकेल कच भस्म से, नारिकेल कच यानी कि नारियल के छिलकों की भस्म, उसके बाल की भस्म, सूत से कर स्वर्ण युक्त पुष्पासव संप्राप्त, नारिकेल कच भस्म से हिचकी रोग समाप्त। मैंने इनको स्वर्ण सूत से कर और नारियल के जटा की भस्म शहद के साथ सेवन कराई और भगवान के आशीर्वाद से इनको बहुत लाभ मिला। एक दो प्रयोग और भी हैं, जैसे कोई आदमी कोई हिचकी से ग्रसित है और सूत से कर स्वर्ण युक्त ना उसको यूज कर सके तो ताम्र भस्म, तांबे की भस्म अच्छी कंपनी की हो, क्योंकि ये हैवी मेटल में है। यदि कच्ची रह जाए तो नुकसान करती है। अच्छी कंपनी की भस्म एक रत्ती यानी कि 125 मिलीग्राम हम इसको नींबू के रस के साथ सेवन करें तब भी बहुत अच्छा लाभ मिलता है। मैंने इनको नारिकेल कच उसकी छिलकों की भस्म और सूत सेकर स्वर्णयुक्त शहद के साथ सेवन कराया और दिन में दो बार अविपत्तिकर चूर्ण आधी आधी चम्मच पानी के साथ सेवन करने को दी और भगवान के आशीर्वाद से इनको बहुत ज़्यादा लाभ मिला। जो इनको बार बार हिचकियाँ लगती थी वो इनकी बिल्कुल ठीक हो गई। दूसरा, रात को मैंने इनको कहा कि आप प्रतिदिन प्रवाही का हर चूर्ण एक चम्मच दूध या पानी के साथ सेवन करें, पेट में जो खुश्की है, जो मल जमा है वह दूर होगा, पास आउट हुआ और इनको इस रोग से भगवान के आशीर्वाद से मुक्ति मिली।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आरोग्य में। मैं हूं आपके साथ ऋचा भाटी और हमारे साथ मौजूद हैं Vaid Deepak Kumar जी। तो वैद्य जी आइए देखते हैं कौन से आपके ऐसे पेशेंट हैं जिनसे हमारी टीम ने बात की।
जी।
मेरा नाम मनोज कुमार, मेरी वाइफ का नाम अनीता देवी, मैं बिहार से बिलोंग कर रहा हूँ। मेरी वाइफ को यूरिन प्रॉब्लम थी, मैंने काफ़ी जगह उनका Treatment कराया, नहीं सफलता मिलने के बाद मैं Haridwar में जॉब करता हूँ। किसी सज्जन ने मुझे वैद्य जी के विषय में बताया और मैं अपनी वाइफ को ले करके वैद्य जी के पास आया। 2014 में मैंने दो महीने का Treatment कराया। दो महीने के Treatment में मेरा जो वाइफ का रोग था वो खत्म हो गया। वैद्य जी ने दवाई बंद कर दी। उसके बाद 2017 में फिर पुनः वही रोग स्टार्ट हो गया। मैं पुनः वैद्य जी के पास आया और दो महीना कोर्स हो गया है। मेरी वाइफ ठीक है। मैं वैद्य जी का धन्यवाद करता हूँ।
बिहार से मनोज कुमार जी और इनकी वाइफ को यूरिन की प्रॉब्लम थी। क्या प्रॉब्लम थी एग्जैक्टली और क्या Treatment आपने इनको दिया जब आपके पास पहुंचे तो क्या कंडीशन थी इनकी?
ऋचा जी, इनकी धर्म पत्नी को पेशाब में जलन काफ़ी होती थी, बार बार यूटीआई इन्फेक्शन क्लिक करता था, जिसके कारण वह बहुत ज़्यादा परेशान थी। और कुछ बीमारी हैं जो हम छोटे मोटे प्रयोग से ठीक कर सकते हैं, खास तौर से पेशाब संबंधित समस्याओं को। नंबर एक, यदि हम पानी का सेवन अधिक से अधिक करें तो काफ़ी हद तक हमारा इन्फेक्शन ठीक हो जाता है। दूसरा, बहुत से लोग सफाई का विशेष ध्यान नहीं रखते। कुछ लोग जो पब्लिक टॉयलेट है उनको यूज़ करते हैं, तब भी ये दिक्कत बहुत तेज़ी से क्लिक कर जाती है। हमको पब्लिक टॉयलेट से बचना चाहिए या ऐसे स्थान पर मूत्र या मल का त्याग नहीं करना चाहिए जहां पर पहले से ही गंदगी हो। दूसरा, नियमित रूप से हमको सफाई का विशेष ध्यान रखना चाहिए। इन प्रयोग से हम इस बीमारी से काफ़ी हद तक बच सकते हैं, लेकिन कई बार फिर भी इन्फेक्शन क्लिक कर जाता है। कोई बहुत छोटी मोटी पथरी हो या पेशाब में किसी और कारण से इन्फेक्शन हो गया हो, तब ये दिक्कत बन जाती है। वात पित्त कफ कोप से हम तीन प्रकार के हमारे शरीर में दोष होते हैं, वात पित्त और कफ। वात पित्त कफ कोप से मूत्राघात उत्पन्न, शमल मूत्र अवरोध से रहता मानस खिन्न, रुक्ष अन्न भक्षण करे मूत्र रोध अधिकाए, मूत्राशय में सर्वदा पीड़ा स्वल्प रहाए। यदि हम बहुत बासी भोजन करें या पेशाब कई बार आ रहा हो, हम ना कर पा रहे हो, या कब्ज बहुत ज़्यादा होने लगे, तब भी इस प्रकार की दिक्कत हो जाती है। इसमें कुछ दवाई है जैसे कि गोखरू घन। गोखरू एक कांटेदार फल होता है झाड़ी रूप में, और इसके कांटे बहुत चुभते भी हैं, लेकिन किडनी के लिए बहुत अच्छा है। हम इसको पीसकर इसका घनसत्व बनाते हैं और साथ में शिलाजीत वटी, मैंने इनको दो दो गोली शिलाजीत वटी और गोखरू घन की एक क्वाथ हम बनाते हैं चक्रदत्त का स्वादुकंटक अमृतादि कषाय, जिसके अंदर अश्वगंधा, आंवला, गोखरू, गिलोय और सौंठ, इससे ये बनता है। और इसके लिए कहा भी है, वरदा आंवला गोखरू गुर्च सौंठ निर्यास, वृक्क दोष का सर्वदा होता सत्वरहास। यदि किडनी में कोई इन्फेक्शन है या पेशाब की नली में या पेशाब की थैली में या पूरा यूरिनरी सिस्टम में कोई इन्फेक्शन हो तो उसमें इस स्वादुकंटक कषाय के साथ शिलाजीत वटी और गोखरू घनवटी इसके प्रयोग से बहुत ही लाभ मिलता है। यही मैंने इनको प्रयोग में दिया। शिलाजीत वटी द्वय गोली संग गोखरू घन अजमाए, रुचहारी का उपदेश है मूत्राघात नशाए। और साथ में एक Ayurveda की बहुत अच्छी पर्पटी यानी कि श्वेत पर्पटी, जो कि कलमी शोरा चालीस भाग, पांच भाग फिटकरी और ढाई भाग इसमें सेंधा नमक, इससे ये बनती है। बहुत ही अच्छी मूत्रल है। आधी आधी ग्राम दिन में दो बार मैंने इनको इसी क्वाथ के साथ सेवन कराई और पेशाब इस पर्पटी के सेवन से खुल के आता है और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। धीरे धीरे इनका इन्फेक्शन खत्म हुआ, इनको पेशाब खुल के आने लगा और भगवान के आशीर्वाद से बिल्कुल स्वस्थ है।